परिचय मैंने अपनी त्रिकोण मिती बहुत अच्छी तरह से सीखी है तुम्हारे प्रश्न का उत्तर है कि इस भवन की उंचाई 10 मीटर है विदिका के प्रश्न का उत्तर देने के लिए अनवेशा ने त्रिकोण मिती का उप्योग किया है इस पार्ट में आप एक त्रिभुच के और उसकी भुजाओं के बीच के सब्मंदों के बारे में सीखेंगे। उद्दिश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। कोणों के त्री कोण मितिये अनुपातों को परिभाशित करना विशेश कोणों के त्री कोण मितिये अनुपातों का परिकलन करना पूरा कोणों के त्री कोण मितिये अनुपातों की गरना करना त्रीकोण मिती की वित्पत्ति त्रीकोण मिती शब्द की वित्पत्ति दो ग्रीक शब्दों से हुई है त्रीकोण कार्थ है त्रिभुज और मिती कार्थ है माप इस प्रकार त्रीकोन मिती गणित की एक शाखा के अंतरगत आती है जुग एक त्रिभुच के कोणों और भुजाओं के मध्धे संबंध दर्शाती है मिस्र और कस्तियों के लोग खगोलिय अध्यन के लिए त्रीकोन मिती का उप्योग करने वाले सबसे पहले थे ग्रीक खगोल शास्त्री तथा गणितक के हिपपारकस ने पहली त्रीकोन मिती तालिका को संकलित किया था इसी वजह से उन्हें त्रीकोन मिती का जनक माना जाता है त्रीकोन मिती अनुपात आईए त्रीकोन मिती अनुपातों के साथ त्रीकोन मिती के लिए अपना परिचै शुरू करते हैं हम निम्न करेंगे त्रीकोन मिती अनुपातों के रूप में कोणों को व्यक्त करेंगे एक जैसे त्रिभुजों के त्रीकोन मिती अनुपातों की तुलना करेंगे X, Y, Z को देखें, जो Y पर सम कोन है, कोन X और Z दोनों नियून कोन है, X, Y, कोन Z की समग भुजा है, Y, Z, कोन Z की सलगन भुजा है, X, Z कर्ण है. आईए, अब तिरिभुज X, Y, Z की भुजाओं के अनुपातों के रूप में कोन Z के विभन मापों को व्यक्त करते हैं, कोन Z का साइन बराबर, साइन Z बराबर, समग भुजा बटे कर्ण, कोन Z का कोजाइन बराबर, कॉज Z बराबर, सनलगन भुजा बटे कर्ण, कोण Z का टेंजेंट बराबर 10Z बराबर सम्भुजा बटे सनलग्न भुजा कोण Z का कोजकेंट बराबर कॉजक Z बराबर एक बटे साइन Z बराबर कन बटे सम्भुजा कोण Z का सीकेंट बराबर सेक Z बराबर एक बटे कॉज Z बराबर कन बटे सनलग्न भुजा कोण Z का कॉंटेंजेंट बराबर कॉजकेंट बराबर कॉजकेंट बराबर एक बटे 10Z बराबर सनलग्न भुजा बटे सम्भुजा एक कोण को व्यख्ट करने के लिए Greek अक्षर ठीटा का उपयोग किया जाता है इसलिए sin z को sin θीटा के रूप में लिखा जा सकता है इसी प्रकार cos z برाबर cos theta, tan z برाबर tan theta, cos ex Z برाबर cos theta, sex Z برाबर sec theta, cot z برाबर cot theta समरूप त्रिभुजों के त्रिकोंड में दिये अनुपात दो त्रिभुज a, b, c और de, f लेते हैं कोण A बराबर कोण D, कोण B बराबर कोण E, कोण C बराबर कोण F, अता त्रिभुज की समानता की AAA कसोटी से त्रिभुज ABC, त्रिभुज DEF के समान है, इसलिए दो त्रिभुजों की संगत भुजाएं समान उपाती हैं, इस प्रकार ये सपस्ठ है कि एक त्रिभुज की भुजाओं को बदलने से त्रीकॉन मिथे अनुपाद नहीं बदलता जब तक कि उसके कोणों को ना बदला जाए उधारण त्रीकोंड मितिय अनुपात के बारे में हमारी समझ को सशक्त बनाने के लिए आईए कुछ उधारण देखते हैं यह दिया गया है कि त्रिभुज A, B, C में B समकोंड है कॉस A बराबर 5 बटे 13 है अन्य त्रीकोंड मितिय अनुपात ग्यात कीजिए कॉस A बराबर A, B बटे A, C बराबर 5 बटे 13 इसका मतलब है कि भुजाएं A, B और A, C पाँच बटे 13 के अनुपात में हैं अता हम कह सकते हैं कि A, B बराबर 5, A और A, C बराबर 13, A जहां A एक धनात्मक संख्या है पाइदागौरस प्रमय के अनुसार ये इस प्रकार है आईए अब अन्ने त्री कोण मितिये अनुपातों का मान ग्याद करते हैं एक समकोण त्रिभुज PQR लेते हैं निम्न लिखित का मान ग्याद कीजिए पाइदागौरस प्रमय के अनुसार ये इस प्रकार है विशेश कोणों के त्री कोण मितिये अनुपात त्री कोण मितिये अनुपात को समझने के बाद आईए अब हम निम्न की करना करते हैं 30 डिगरी के त्री कोण मितिये अनुपात 60 डिगरी के त्री कोण मितिये अनुपात 45 डिगरी के त्री कोण मितिये अनुपात 60 डिगरी के त्री कोण मितिये अनुपात तीज डिगरी के त्री कौन में तिये अनुपात आईए समभाहु त्रिभुज X, Y, Z लेते हैं जहां X, Y बराबर Y, Z बराबर X, Z बराबर S है कौन X बराबर कौन Y बराबर कौन Z है आईए अब हम शीर्ष X से भुजा Y, Z को T पर काटने वाला एक लंब खीशते हुए त्रिभुज X, Y, T और X, Z, T में X, T बराबर X, T है जो की समान भुजा है X, Y बराबर X, Z है जो की दिया हुआ है और कौन X, T, Y बराबर कौन X, T, Z जो की समकौन है इसलिए RHS सरवांग समता द्वारा तिर्भुज X, Y, Z और तिर्भुज X, T, Z सरवांग सम है इसलिए कौन Y, X, T बराबर कौन Z, X, T बराबर 30 तिकरी के है Y, T बराबर Z, T बराबर 1, S बटे 2 है पाइधागोरास प्रमे के अनुसार त्रिभुज X, Y, T में निम्न इस प्रकार है साथ डिग्री के त्री कौन में तिये अनुपात पुना समभा हुत्रिभुज X, Y, Z लेते है याद रहे कि X, Y बराबर Y, Z बराबर X, Z बराबर S है कौन X बराबर कौन Y बराबर कौन Z है शीर्ष X से एक लंब Y, Z खीचा जाता है जो भुजा Y, Z को T पर काटता है त्रिभुज X, Y, Z और त्रिभुज X, T, Z सर्वांसम है इसलिए Y, T बराबर Z, T बराबर 1S बटे 2 है पाइधागोरास प्रमे के अनुसार इस प्रकार है प्रकार है 45 दिगरी के त्री कोण में तिये अनुपात सम कोण सम द्वी बाहू त्रिभुज X, Y, Z लेते है X, Y बराबर Y, Z बराबर S है कोण Y बराबर 90 दिगरी है कोण X बराबर कोण Z बराबर 45 दिगरी है पाइधागोरास प्रमे के अनुसार इस प्रकार है पाट की शुरुवात में वेदिकाः और अनुवेशा की चर्चा याद कीजिये यहां दिखाया कया है कि अनुवेशा ने ativashen किस अनुसारी किस तरेकसे भवन की उचाई ज्याद की थी इस प्रकार भवन की उचाई दस मीटर है शुने डिगरी के त्री कोण में तिये अनुपात सम कोण त्रिभुज X, Y, Z लेते हैं धीरे धीरे कोण Z की माप को कम करते हैं आप देख सकते हैं कि X, Z बाइं तरफ खुमती है तथा आड़ी होती जाती है जब कोंड Z की माप 0 डिगरी तक घटाई जाती है तब XZ YZ से मिल जाती है और XY की लंबाई 0 ने हो जाती है आईए हम देखते हैं कि त्री कोंड मितिय अनुपातों के मान क्या होंगे 90 डिगरी के त्री कोंड मितिय अनुपात सम कोंड त्री भुज XYZ लेते हैं कोंड Z की माप को धीरे धीरे बढ़ाते हैं आप देख सकते हैं कि XZ दैं तरव खुमती है तथा खड़ी हो दी जाती है जब कॉंड Z की माप को 90 डिगरी तक बढ़ाया जाता है तो XZ XY से मिल जाती है तथा YZ की लंबाई शूनने हो जाती है आईए हम देखते हैं कि त्री कॉंड मितिय अनुपातों के मान क्या होंगे इसलिए 10 90 डिगरी आपरिभाशित है आईए हम एक तालिका में अपने अभ्यास को दर्शाते हैं पूरा कॉंडों के त्री कॉंड मितिय अनुपात दो कॉंडों को पूरा कहा जाता है यदि उनकी मापों का योगफल 90 डिगरी के तुल्ले हो त्रिभुज XYZ लेते हैं जो Y पर समकॉंड है कॉंड X जमा कॉंड Y जमा कॉंड Z बराबर 180 डिगरी कॉंड Y बराबर 90 डिगरी कॉंड X जमा कॉंड Z बराबर 180 डिगरी घटा 90 डिगरी बराबर 90 डिगरी कोण X बराबर 90 डिगरी घटा कोण Z या केवल X बराबर 90 डिगरी घटा Z आईए सबसे पहले कोण Z के लिए 3 कोण मित्य अनुपात की सूची बनाएं आईए अब कोण X के लिए 3 कोण मित्य अनुपात की सूची बनाएं आईए सबसे पहले अपन अवलोकर्ण तयार करते हैं तथा प्रशनों को हाल करने के लिए उसका उप्योग करते हैं सेक 21 डिक्री कौस एक 89 डिक्री को हल करें। आईए अब उसी प्रश्न को अलग विधी से हल करते हैं। यदि 10A वर्ग बराबर कौट 90 डिक्री घटा 25 डिक्री कौन एक ही माप ग्यात कीचे। 10A वर्ग बराबर कौट 90 डिक्री घटा 25 डिक्री को इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। कौट 90 डिक्री घटा एवर्ग बराबर कौट 90 डिक्री घटा 25 डिक्री इसका तात पर है कि 90 डिक्री घटा एवर्ग बराबर 90 डिक्री घटा 25 डिक्री। दूसरे शब्दों में ए वर्ग पराबर 25 डिग्री, ए पराबर 5 डिग्री. क्या आप जानते हैं? महासागरों में जुहार की उचाई और खगोलिये पिंडों के बीच की दूरी ग्याद करने के लिए त्रीकून मिती का उप्योग किया जाता है. त्रीकून मितीय अनुपाद को याद करने के लिए S, O, H, C, A, H, T, O, A. एक लोग प्रिये इसमर्ण युक्ति है. इसका मतलब साइन अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस कॉज एडजसेंट अपॉन हाइपोटेनस और तैन अपोजिट अपॉन एडजसेंट है. यानि जया समुक बटे कर्ण, कोजय सनलगन बटे कर्ण, स्पर्श जया समुक बटे सनलगन है. शब्द कोजाईन आरे भड़ द्वारा प्रियुक्त इसके संस्कृत प्रतिरूप कोटिज्या के जैसे लगता है. आधी जया को निरूपित करने के लिए शब्द साइन, आरे भट दोरा, प्रयोक्त जीवा, अथवा, जया की लेटिन अनुवा से निकला है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं एक संकोंड त्रिभुज में नियून कोणों के त्री कोण में थिये अनुपात विशेश कोणों के त्री कोण में थिये अनुपात जैसे 0 डिगरी, 30 डिगरी, 45 डिगरी, 60 डिगरी और 90 डिगरी पूरा कोणों के त्री कोण में थिये अनुपात झाल झाल